अगर आपको दारू चाहिए, शराब चाहिए तो नंबर नोट कर लीजिए, मोबाइल में सेव कर लीजिए। रात को 9 बजे 10 बजे जब भी बोलेंगे शराब आपके घर तक पहुंच जाएगी। अब हम इस बात की गारंटी नहीं दे रहे हैं, बल्कि जो सप्लायर घूम घूम कर सप्लाई करते हैं वे इस बात की गारंटी देते हैं। वे कहते हैं कि नंबर सेव कर लीजिए, रात बिरात कभी फोन कीजिएगा तो हम घर पर लाकर पहुंचा देंगे। छपरा की कहानी आपको हम बताने वाले हैं कि वहां पर जो सप्लायर घर घर घूमकर शराब की बोतल पहुंचाता था, जो लोगों को पाउच पिलाता था, वो सप्लायर खुद वही दारू पीकर खत्म हो गया। और अब उस सप्लायर के ऊपर भी कहा जा रहा है कि मतलब कि कहां से दारू लाता था, पूरा का पूरा सिस्टम क्या था, इसको लेकर पुलिस वाले दिमाग दौड़ा रहे हैं। अब चूंकि जो सप्लायर था, वहां के लोग बता रहे हैं कि वो अगर दारू की जरूरत होती थी, कभी किसी को पीने का मन करता था, तब वो घर पर लाकर पहुंचा जाता था और वो सप्लायर खुद वही दारू पीकर चल बसा। और आगे आपको हम वही कहानी सुनाने वाले हैं कि छपरा में यह सब कुछ कैसे हुआ, मात्र थाने से कुछ दूरी के अंदर यह सब कुछ कैसे हो रहा था और सिर्फ चौकीदार को सस्पेंड कर देना, दरोगा को हटा देना, इस बात का स्थायी समाधान क्या हो सकता है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। पूरे बिहार भर के चौकीदारों की क्या हैसियत है ये आप अच्छी से अच्छी तरह से जानते हैं। हमारे कहने का मतलब है कि कोई चौकीदार अगर किसी शराब माफिया के बारे में जाकर दरोगा साहब से बताएगा तो दरोगा साहब उल्टा चौकीदार को गाली देकर भगा देंगे और शराब माफिया से बातचीत करके वो पहले से सेट कर चुके होते हैं। मतलब कि शराब माफिया उन लोगों को पैसा पहले पहुंचा जाता है और चौकीदार की बात सुनी नहीं जाती। जब किसी गांव में शराब पीकर कई सारे लोग चल बसते हैं तब सबसे पहले चौकीदार को पकड़ा जाता है। कुछ दिन पहले चौकीदार आकर पटना में प्रदर्शन कर रहे थे। वो कह रहे थे कि जब हम जाते हैं दरोगा साहब के पास तो दरोगा साहब हमको भगा देते हैं और उल्टा जो माफिया होता है उससे बातचीत करके पैसा लेकर के सब मामला सेटल कर लेते हैं। तो अब आप यहां पर आप समझिए कि एक चौकीदार की हैसियत कितनी है, पुलिस विभाग में उसकी पकड़ कितनी है, पुलिस विभाग में उसकी औकात कितनी है। अगर हम स्पष्ट शब्दों में कहें तो वो कुछ नहीं कर सकता। वो सिर्फ इतना कर सकता है कि कोई सूचना ले जाकर के थाने में पहुंचा देगा। बाकी अब दरोगा साहब को मन करेगा तो उसको डांट कर भगा देंगे, दरोगा साहब को मन करेगा तो दो गाली भी देंगे और यह सब कुछ होता है। अब छपरा में चौकीदार तो हटाया जा चुका है, लेकिन वहां की कहानी बड़ी दिलचस्प है। कहानी बड़ी दिलचस्प है का मतलब कि घर घर घूमकर शराब पहुंचा रहा था एक सप्लायर, पुलिस को पता ही नहीं था। चौकीदार कभी जाकर थाने में इसके बारे में बताता ही नहीं है और यह सब कुछ थाने के कुछ दूरी के अंदर में ही चल रहा था। अब वहां पर कहा जा रहा है कि जो सप्लायर था वो खुद उसी शराब को पीता है और वह खुद वही शराब पीकर खत्म हो गया। मतलब कि अब उससे कोई पूछताछ नहीं हो सकती, वो कुछ अधिक जानकारी नहीं दे सकता। वहां पर एक कड़ी टूट गई।
अब पुलिस क्या करेगी? तो पुलिस जैसा कि हर मामले में करती है, वहां पर चार दिन तक हल्ला होगा, चार दिन तक हल्ला होगा तो मुआवजे का ऐलान हो जाएगा। वहां पर तमाम नेता अधिकारी पहुंच रहे हैं तो वहां पर परिजनों को दिलासा दिलाया जाएगा कि कार्रवाई होगी, रोज धरपकड़ होगी और अब तक तीस चालीस लोगों के गिरफ्तार होने की सूचना आ रही है। लेकिन ये सारे लोग जो गिरफ्तार होते हैं वो कुछ दिन बाद छूट जाते हैं और फिर किसी दूसरे जगह से ऐसे ही खबर आती है। लेकिन छपरा को आप कह सकते हैं कि वो एक प्रकार का हॉट स्पॉट बन चुका है नकली शराब का, जहरीली शराब का। वहां पर हर कुछ दिन के अंदर एक ऐसी खबर आती है कि दर्जनों लोग जहरीली शराब के कारण चल बसे। इस बार का मामला तो बहुत अधिक बढ़ चुका है, लगभग 50 का आंकड़ा आधिकारिक तौर पर जो पूरी की पूरी बात सामने आ रही है उसमें पहुंच रही है। कहा जा रहा है कि कुछ लोगों ने तो अंतिम संस्कार कर दिया, कुछ लोगों ने पुलिस को पता तक नहीं लगने दिया कि कुछ ऐसा हुआ, क्योंकि लोगों को खुद डर है कि शराब के चक्कर में उल्टा हुए फंस जाएंगे। अब सप्लायर वहां पर घूम घूम कर कैसे होम डिलीवरी करता था, तो हर जगह के सप्लायर जैसा करते हैं, वे जाते हैं, किसी व्यक्ति को शराब की जरूरत है तब वो अपना नंबर देते हैं, वो व्यक्ति उसका नंबर अपने मोबाइल में सेव कर लेता है, उसको जब जरूरत होती है वो फोन करता है और सप्लायर कुछ देर के अंदर लाकर शराब उसके घर पर पहुंचा जाता है। ऐसा ही पूरा का पूरा सिस्टम छपरा का है। और छपरा में जो सप्लायर था वो सप्लायर फिलहाल दुनिया छोड़कर जा चुका है। अब आगे क्या कुछ कार्रवाई होगी, आगे और क्या होगा, और कोई बड़ा अधिकारी क्या इसकी जद में आएगा, कोई बड़ा अधिकारी क्या सस्पेंड होगा, आखिरकार पैसा कहां कहां जाता था, क्या इसके बारे में कोई जानकारी आएगी, यह देखना महत्वपूर्ण होगा। आगे जो कुछ अपडेट, जो कुछ नई जानकारी आएगी सब हम आप तक पहुंचाएंगे। आप जनता जंक्शन के साथ बने रहिए। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।